हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? तो फाइनली एप्पल ने रिलीज कर दिया iOS 16.2 developer beta 2 और आप लोगों को जो है पब्लिक बेटा भी यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। आप लोग जो है इजीली डाउनलोड कर सकते हो। ये अपडेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इंडियन यूजर्स के लिए, क्योंकि आप लोगों को फाइनली देखने के लिए मिलता है मोस्ट अवेटेड 5G, जिसकी आप लोगों को बहुत ज्यादा जरूरत थी, और एयरटेल जियो सपोर्ट करते हैं यहाँ पे 5G। आगे बढ़ते हैं, आप लोग जल्दी से जो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर दो। तो अगर हम लोग सबसे पहले बात करें अपडेट size की, तो आप लोगों को यहाँ पे अराउंड 500 MB से लेके 700 MB तक का हमें अपडेट देखने के लिए मिलेगा अगर आप डेवलपर बेटा 1 से आ रहे हो। अगर आप किसी और अपडेट से आ रहे हो, पब्लिक रिलीज से आ रहे हो, स्टेबल वर्जन से आ रहे हो, तो आप लोगों को वो जीबी में अपडेट देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे जो है मैं डेवलपर Beta 2 को डाउनलोड कर रहा हूँ, मेरे पास यहाँ पे 545 MB का आप लोगों को अपडेट देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि ऑलरेडी मैं यहाँ पे डेवलपर बेटा 1 पे था। तो आप लोगों को भी जो है कुछ ऐसा ही देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट चीज हम लोग बात करते हैं यहाँ पे क्या बिल्ड नंबर है। मैंने यहाँ पे जो है अपने आईफोन 11 पे अपडेट कर लिया और आप लोगों को मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मेरे आईफोन 11 पे हम लोग चलते हैं, यहाँ पे सेटिंग्स में आप लोगों के लिए थोड़ी ब्राइटनेस कम कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं जर्नल में, जर्नल में जाते हैं हम लोग यहाँ पे अबाउट में और iOS 16.2 आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 16.2 20C5043E। तो मतलब यहाँ पे आप लोगों को जो अभी 2-3 अपडेट और देखने के लिए मिल सकते हैं और आप लोगों को दिसंबर सेकेंड वीक में 16.2 का स्टेबल वर्जन देखने के लिए मिल सकता है। बाकी आप लोगों को यहाँ पे जो इसमें एक Modem firmware update भी देखने के लिए मिलता है। 16.2 Beta 1 में 1.21.01 था और Beta 2 में लास्ट में .05 हो गया। तो ये आप लोगों को जो अपडेट देखने के लिए मिलता है। जो भी आप लोगों की नेटवर्क और सेलुलर सेटिंग्स और इश्यूज होंगे वो सारे के सारे यहाँ पे अपडेट हो जाएंगे इसी Modem firmware update के साथ। नेक्स्ट आते हैं हम लोग कि आप लोगों को क्या नए फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने आईफोन 11 पे कर लिए, बाकी आईफोन पड़े हुए हैं। एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो नया फीचर आया है वो है 5G का। अभी आप लोगों को 5G कैसे देखने के लिए मिलेगा, अगर आपके पास जियो या फिर एयरटेल की सिम है जिसमें आपने 5G इनेबल करवा रखा है, मतलब 5G का प्लान ले रखा है, मोस्टली आप लोग अभी जो है ये चीज़ परचेज कर सकते हो। दिल्ली एनसीआर की अगर मैं बात करूं तो आप लोगों को जाना है यहाँ पे सेटिंग्स में, आप लोगों को जाना है मोबाइल डेटा में और आप लोगों को यहाँ पे जाना है ऑप्शंस में। अब यहाँ पे आप लोगों को जो है वॉइस एंड डेटा में मेन में दिख रहा होगा 4G एंड 3G। इसका रीज़न क्या है, मैं यहाँ पे सिम यूज़ कर रहा हूँ वी आई की, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो वोडाफोन आइडिया की। तो यहाँ पे जो है वोडाफोन आइडिया अभी 5G सपोर्ट नहीं करता, लेकिन अगर आप लोग जियो और एयरटेल की यूज़ करोगे तो आप लोगों को यहाँ पे जो है 5G का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है स्पेशली इंडियन यूजर्स के लिए। उसके बाद एक नेक्स्ट अपडेट जो मेरे को लगता है, मतलब जो एक नया फीचर आप लोगों को बताना चाहिए वो है यहाँ पे iOS 16 की लॉक स्क्रीन में आप लोगों को यहाँ पे जो एक नया विजिट देखने के लिए मिलता है। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊँ तो यहाँ पे आप लोगों को जाना है कस्टमाइज में, कस्टमाइज में आप लोगों को यहाँ पे जो है विजिट्स में जाना है और आप लोगों को यहाँ पे जो है हेल्थ में मेडिसिन का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी जो ऐड कर लिया है। अगर आप लोग कोई भी मेडिसिन वगैरह लेते हो तो यहाँ पे आप लोगों को जो एक नया विजिट देखने के लिए मिलता है। और भी एक छोटा सा अपडेट है, यहाँ पे आप लोगों को जो शो फोटो इन लाइब्रेरी का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। मतलब यहाँ पे जो ये वॉलपेपर है ये अब कहाँ पे अवेलेबल है आपकी लाइब्रेरी में, यहाँ पे ये देखो ये मेरी लाइब्रेरी में यहाँ पे ओपन है, तो मेरे को ऐसे यहाँ पे जो है ये चीज़ पता चलेगी। तो ये कुछ नई चीज़ है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ एप्पल ने यहाँ पे फिक्स करी है, जब भी हम लोग यहाँ पे कैमरा आइकन पे क्लिक करते थे तो हम लोग यहाँ से जो है स्वाइप नहीं कर पा रहे थे बेटा वन में, लेकिन Beta 2 में हम लोग जो है यहाँ पे इजीली स्वाइप भी कर पा रहे हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट बग है जो एप्पल ने यहाँ पे फिक्स किया है। बाकी लाइव एक्टिविटीज से रिलेटेड यहाँ पे अपडेट अब आप लोगों को एक डायरेक्ट ऑप्शन देखने के लिए मिलता है लाइव एक्टिविटीज का, जो कि आप लोग जब इजीली इनेबल कर सकते हो। लाइव स्कोर्स वगैरह मैंने आप लोगों को जो पहले भी बताया, इजीली आपकी लॉक स्क्रीन पे प्ले होंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ वो है यहाँ पे आप लोगों को एक नया ऐप देखने के लिए मिलता है जो बेटा वन में भी था, वो है फ्री फॉर्म। अब फ्री फॉर्म में आप लोग जो है बहुत सारी चीजें कर सकते हो, लेकिन Beta 2 में मोस्टली इसमें क्या अपडेट है कि ये और ज़्यादा स्मूथ हो गया और और ज़्यादा आप लोग जो है इसको इजीली यूज कर सकते हो। तो मतलब आप लोग जो भी यहाँ पे अब कर रहे हो वो इजीली आपके दूसरे डिवाइस पे दिखेगा। तो फ्री फॉर्म में भी जो है कुछ आप लोगों को इंपॉर्टेंट अपडेट्स देखने के लिए मिलते हैं। अगर मैं बात करूँ कुछ अदर बग फिक्सेस की, तो एप्पल ने यहाँ पे जो है कुछ ज़्यादा मेंशन नहीं किया कि क्या क्या आप लोगों को बग फिक्सेस देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जितने भी आप लोगों को कॉल के इशूज देखने के लिए मिल रहे थे, नेटवर्क इशूज देखने के लिए मिल रहे थे, एप्पल ने यहाँ पे फिक्स किया है। कॉल बार बार एंड हो रही थी आपके आईफोन में, तो जो भी अब आपकी कॉल एंड हो रही थी वो आपकी कॉल जो है यहाँ पे एंड नहीं होगी, इजीली आप लोग जो है यहाँ पे अब कॉल कर पाओगे। बहुत सारे iPhone 13, iPhone 12 यूजर्स ये चीज़ रिपोर्ट कर रहे थे, तो ये चीज़ फाइनली आप लोगों के लिए जो है सॉल्व हो चुकी है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे Performance की। मेरे को ऑनेस्टली ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है 16.2 डेवलपर Beta 2 के साथ, लेकिन थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को जो है फिर भी बताऊंगा। तो पहली चीज़, थोड़ा सा यहाँ पे जो है स्मूथ मेरे को एक्सपीरियंस लग रहा है पहले से, लेकिन उतना ज़्यादा भी नहीं है, बट स्टिल थोड़ा यहाँ पे जो है बेटर हुआ है। ऐप्स वगैरह थोड़े बेटर और जल्दी ओपन हो रहे हैं अगर मैं कंपेयर करूँ जो भी ऐप्स हैं। अभी हम लोग यहाँ पे जो है बेंचमार्क स्कोर्स भी देखेंगे, बट स्टिल अगर मैं एक चीज़ बोलूँ तो वो थोड़ा सा आप लोगों को स्लाइट डिफरेंस देखने के लिए मिलता है Performance में। और अगर मैं साथ ही साथ यहाँ पे बात कर लूँ Heating की भी, तो Heating जो है अभी भी इस आईफोन 11 पे मेरे को देखने के लिए मिल रही है। iPhone 13 में मेरे को जो है ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिला। iPhone 13 थोड़ा यहाँ पे जो है बेटर परफॉर्म कर रहा है और मेरे को यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिल रहा, बट iPhone 11 बहुत ज़्यादा हीट कर रहा है। और ये मेरा ऑनेस्ट रिव्यू है, किसी भी सॉफ्टवेयर को रिव्यू करके आप लोगों को बताने में 3 से 4 दिन ज़रूर लगते हैं। अभी मेरे को उतना टाइम नहीं हुआ, लेकिन ये मेरा फाइनल रिव्यू आप लोगों के लिए नहीं होगा। 3-4 दिन बाद आप लोगों के लिए जो एक और वीडियो मैं लेकर आऊंगा। तो यहाँ पे इतना बड़ा डिफरेंस अभी हम लोगों को देखने के लिए नहीं मिल रहा, बट येस Heating अभी भी जो एक इशू है। हम लोग चलते हैं यहाँ पे स्कोर्स चेक करते हैं, सीपीयू स्कोर्स में चलते हैं और यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हो सिंगल स्कोर है 1339 और मल्टी कोर स्कोर है 3247। ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, स्लाइट मैं बोलूँगा कि इधर उधर है, बट अभी के लिए मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि आप लोगों को यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलेगा। Same with iPhone 13 and my all new iPhone 14 Pro Max, तो दोनों ही फ़ोन में आप लोगों को जो ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलता। बाकी Performance के मामले में मैं अभी आप लोगों को कुछ भी नहीं बोल सकता, स्पेशली अगर मैं बात करूँ यहाँ पे 14 प्रो मैक्स की, इसमें मैं अभी जो है इसको अपडेट करूँगा और फिर मैं आप लोगों को जो है कंप्लीट रिव्यू दूंगा कि Performance वाइज हम लोगों को यहाँ पे कितना डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। तो ये बात हो गई Performance की। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे बैटरी लाइफ की। बैटरी लाइफ के क्या हाल चाल है, मतलब बहुत सारे लोग परेशान हैं कि बैटरी कैसी रहती है, क्या है।
तो तीन चार घंटे ही हुए हैं मेरे को यहाँ पे यूज़ करते करते, बैटरी यहाँ पे स्लाइटली इंप्रूव्ड है, ऐप्स जल्दी ओपन हो रहे हैं, ऐप्स इतना टाइम नहीं ले रहे, तो बैटरी यहाँ पे जो है परफेक्टली फाइन है। आप लोगों के लिए जो है बहुत जल्दी मैं एक वीडियो भी लेकर आऊंगा बैटरी हेल्थ और बैटरी ड्रेन को कैसे आप लोग फिक्स कर सकते हो। बाकी बैटरी में जो है अभी तक मेरे को कुछ ज़्यादा इशू देखने के लिए नहीं मिल रहा। इस आईफोन 11 में जो है बैटरी कुछ ज़्यादा ड्रेन कर रही है। रीज़न यही है कि अभी जो मैं अपडेट कर रहा था यहाँ पे जो है फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट हो गया है और दो तीन घंटे से यूज़ कर रहा हूँ, तो Heating प्रॉब्लम मेरे को यहाँ पे जो है देखने के लिए मिल रही है। और लास्ट चीज़, क्या आप लोगों को अपडेट करना चाहिए, तो डेफिनेटली अगर आपके पास यहाँ पे आईफोन 11 है, iPhone 13 है, 12 है या फिर iPhone 14 है, तो आप लोग जो है डेफिनेटली अपडेट कर सकते हो। आप में से कितने लोग 16.2 डेवलपर Beta 2 को डाउनलोड कर रहे हो या फिर पब्लिक Beta 2 डाउनलोड कर रहे हो, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और कितने लोगों को क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो भी आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो बस ये थी मेरी आज की वीडियो, आप लोग भी जो डाउनलोड कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Take care, bye.